क्या आप भी 1v4 करना चाहते हो? तो आप बहुत ही सही वीडियो में आए हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे टिप्स जिसको देख के आप 1v4 थोड़ा बहुत तो कर ही लोगे। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। ये जो दोनों पॉइंट्स देखे आपने, इन दोनों को आपको यूज़ करना है। अलग अलग नहीं, एक ही साथ यूज़ करना है। यहाँ पर मैंने एक एनिमी को नॉक किया, उसके बाद उसके पास तो जाऊंगा, थोड़ी ना भागूंगा एक एनिमी को नॉक कर। ऐसे भागना भी रहता है अगर सिचुएशन को देख के डैमेज। देखो यहाँ पर बंदा है, इसको थोड़ा सा डैमेज दिया और डैमेज दूंगा, फिर ये भी नॉक कर दूंगा। उसके बाद अगला बंदे के तरफ जाऊंगा, अगर हेल्थ कम रहेगा तो हेल्थ लगाऊंगा। यही सबसे मेन रहता है, सबसे ज़्यादा रहते हैं वो चेंज पोजीशन रहते हैं, जैसे कि एक बंदे को नॉक करो फिर भागो। देखो अब उसका जो टीममेट है उसको थोड़ी ना लोकेशन पता रहेगा कहाँ पर है। देखो यहाँ पर इसका टीममेट आया था, फिर इसको पता नहीं है लोकेशन कहाँ पर था, लेकिन इसने ढूंढ ढूंढा के मेरे को ढूंढ लिया, इसलिए उसको पता लगा। जब भी आप डबल वेक्टर वाले एनिमी को देखो तो फिर उसको थोड़ा लॉन्ग रेंज से मारना है। देखो उसको भी मार दिया, पर तीन बंदे तो गए, अब यहाँ पर चौथा बंदा यहाँ पर है, अब इसको भी मार देते जल्दी से। ऐसे ही आपको अपना माइंड लगा के पूरे स्क्वाड को निपटा देना है, आप समझे क्या?
तो गाइस अगर आपको वो वाले क्लिप से समझ नहीं आया है कि अपन लोग पूरी स्क्वाड को कैसे मारें, तो फिर इसको एक और क्लिप से अच्छे से समझा देता हूँ, आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो भाई ये है वाली क्लिप। तो फिर यहाँ पर अपने दोनों बंदे नॉक है और एक बंदे एक और नॉक्ड हो गया है। तो फिर अपन क्या करेंगे, यहाँ पर उन लोग को आने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैं इस बंदे को रिवाइव दे दूँगा। उसके बाद इन लोग आ रहे हैं, जैसे कि देखो यहाँ पर आ ही रहे हैं। तो फिर एक बंदा को नॉक किया क्योंकि ये डैमेज था, ये भी डैमेज था, इसलिए जल्दी नॉकड हो गया। और अपने पास P90 का मस्त वाला स्किन है यार, उतना भी मस्त नहीं है। और ये तीसरा बंदा भी नॉकड हो गया, वो आ ही रहा था। और देखो हॉरिजॉन लाइन यूज़ करने की कोशिश कर रहा है लेकिन मर गया। देखो ये हॉरिजॉन लाइन यूज़ करने की कोशिश कर रहा है लेकिन अपन इसको आराम से मार देगा क्योंकि अपन है pro player. तो गाइज आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आ गया होगा कि आपको पूरे स्क्वाड को कैसे मारना है, ठीक है। तो फिर मैं आपको बताता हूँ, मतलब इसके और भी पार्ट्स आने वाले हैं, आप उसका इंतज़ार करना, आपको उसमें अच्छे तरीके से पता लग जाएगा कि आपको पूरी स्क्वाड कैसे मारना है। लेकिन मैं भी उतना प्रो नहीं हूँ कि मैं पूरी स्क्वाड एक ही सेकंड में उतार दूँ भाई, और वाइट 4-4 जैसे इतना भी प्रो नहीं हूँ। तो फिर आपको मिलता हूँ मैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, bye guys.